भाइयों नमस्कार, मैं सतीश शर्मा जाफराबादी। पहले तो दिवाली सभी को मुबारक हो और दिवाली के अवसर पर आप ट्रैक्टर खरीदना चाहते हैं यानी गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो बहुत सस्ते ट्रैक्टर बाजार की पड़ताल दिखा रहा हूं दोस्तों। देश भर के बाजार मैंने आपको दिखाए हैं, मंडियां दिखाई हैं, आगे भी दिखाऊंगा। नए साथी चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं। दोस्तों इस वीडियो का लिंक भी अपने साथियों में जरूर शेयर करें ताकि सस्ते से सस्ते बाजार की जानकारी लोगों को हो सके। जहांगीराबाद उत्तर प्रदेश का ये ट्रैक्टर बाजार है। यहाँ दिवाली के अवसर पर आपको ट्रैक्टर मिलने हैं, वो भी बढ़िया कंडीशन के। और हारून भाई इस ट्रैक्टर गोदाम के मालिक हैं। पहले भी हमने आपको बहुत सारी वीडियो दिखाई हैं और दर्शकों के कमेंट भी आ रहे हैं कि यहाँ जहांगीराबाद की ट्रैक्टर मंडी की वीडियो देखना चाहते हैं। तो दोस्तों दो भागों में हम आपको दिखा रहे हैं जहांगीराबाद के इस ट्रैक्टर बाजार की पड़ताल। बहुत ही बढ़िया ट्रैक्टर बाजार है। ट्रैक्टर की खूब आप शिनाख्त करें, जांचें, परखें, लो ट्राई करें और कागजों की पड़ताल करें। दोस्तों एक बात और आपसे कहनी है, आप लोगों को फ़ोन सही समय पर करें। लोग अपना फ़ोन नंबर नहीं देना चाहते हैं। आप दिन में 10 बजे से 5 बजे तक ही फ़ोन करें और तसल्ली से पूरा वीडियो देख करके फ़ोन करें। अब बहुत सारे ट्रैक्टर हैं यहाँ, न्यू स्टैंडर्ड है, महिंद्रा है, सोनालिका है, इंडो फार्म है, मैसी है, सोनालिका है और स्वराज के अलावा आइसर के, न्यू हॉलैंड, जॉन डियर के बहुत सारे ट्रैक्टर हैं। कौन सा ट्रैक्टर किस कीमत पर आपको मिल सकता है दोस्तों पूरा वीडियो देखें। जी हरुण भाई नमस्कार हमारे दर्शकों की ओर से।
नमस्कार जी सर।
हरुण भाई ये ट्रैक्टर आपके यहाँ जो हैं वो किस कंडीशन के हैं? पहले तो कंडीशन बताइए, कागज़ वगैरह रेट कंप्लीट होता है, इंजन गियर बक्सा की स्थिति क्या रहती है, हमारे दर्शकों को पहले तो इस बात से संतुष्ट करिए।
असल में इंजन गियर का, लिफ्ट का मेरे यहाँ तो ट्रैक्टर अच्छा मिलेगा ही आपको।
जी भाई जी।
सिर्फ किसान भाई को सर्विस करानी पड़ेगी मेरे यहाँ।
अच्छा, सर्विस में कितना खर्चा आ जाता है बताइए।
सर्विस में मेरे यहाँ दो हज़ार रुपये का खर्चा सर्विस में आ जाता है।
अच्छा अच्छा अच्छा
या तो मेरे यहाँ किसान भाई करा लें या फिर अपने यहाँ कराना चाहता अपने यहाँ करा सकते।
अच्छा अच्छा अच्छा। अब इस समय जो दिवाली के अवसर पर हमारे दर्शकों को क्या तोहफा देना चाहते हैं, कैसे कैसे ट्रैक्टर आपके पास है? हम ट्रैक्टर देख रहे हैं आपके, ये जो ट्रैक्टर देख रहे हैं आप सोनालिका ट्रैक्टर देख रहे हैं, पहला ट्रैक्टर सोनालिका, सोनालिका ट्रैक्टर हम देख रहे हैं।
जी जी जी। जी।
तो ये डी आई सात सौ चालीस है और ये क्या कंडीशन है भाई साहब इसकी?
हम्म हम्म।
बम्पर लगा हुआ है और वैसे तो ठीक ठाक ओस में हो रहा है, सुबह सुबह ये वीडियो बन रही है और हत्ते सीट वगैरह सब कुछ सही है, छतरी है नहीं जी। टायर इसके हम देखें साहब, टायर भी इसके
असल में पिछ टायर अभी हैं चालीस पैसे इसके पिछले।
हम्म हम्म
अगले अभी रबड़ प्लाई के नए डलवाए थे मैंने।
अच्छा अच्छा। और इंजन ठीक ठाक साफ सुथरा सूखा है
इंजन के इंजन हाँ इंजन गियर का अच्छा है, लिफ्ट वगैरह सारी चीज़ अच्छी है।
जी,
बैटरी से सेल्फ स्टार्ट मिलेगा, बारीक सारी हर चीज़ से कंप्लीट मिलेगा।
लाइट वाइट सब कंप्लीट हैं।
कंप्लीट मिलेगा आपको, है भी कंप्लीट ही।
तो ये कहाँ का नंबर है, कौन सा मॉडल है भाई?
ये 2008 मॉडल है, बाहर का नंबर है, ट्रैक्टर ऑनलाइन है, नेट पे आ रहे हैं कागज़।
अच्छा अच्छा
सेलेटर वगैरह सारी चीज़ हम कंप्लीट करके देंगे, हम खुद अपने सेलेटर बना के देंगे। बैटरी से सेल्फ स्टार्ट मिलेगा।
अच्छा, बैटरी सेल्फ स्टार्ट मिलेगा।
जी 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 जी।
तो
इसका 2008 मॉडल है ये।
आठ मॉडल है जी।
हाँ। और हम इसका जो रेट रखे हैं मात्र एक लाख चालीस हज़ार रुपये का हम अपने किसान भाई को दे रहे हैं, मात्र एक चालीस का।
एक लाख चालीस हज़ार। अच्छा अच्छा, बहुत बढ़िया। तो ये नंबर बाहर का जैसे कहाँ का होगा ये बता दो थोड़ा सा।
हाँ ये उड़ीसा का नंबर है।
जी जी।
हाँ हाँ है ये ऑनलाइन।
तो भाइयों उड़ीसा का नंबर है, मात्र एक लाख चालीस हज़ार में सोनालिका डी आई सात सौ चालीस बढ़िया कंडीशन का ये आपको मिल सकता है। और नेट पर इसके कागज़ हैं, सेल्फ स्टार्ट आपको मिलेगा, टायर भी सही है, रंग और इस सीट वगैरह हत्ते अच्छी कंडीशन का ट्रैक्टर हमें एक लाख चालीस हज़ार में दिख रहा है। अगला ट्रैक्टर हम आपको दिखा रहे हैं भाइयों, न्यू हॉलैंड है, न्यू हॉलैंड में काम चल रहा है, न्यू हॉलैंड भी आप देख सकते हो।
इसको रहना इसको।
लेकिन और उससे अगला ट्रैक्टर हम आपको दिखा रहे हैं इंडो फार्म, इंडो फार्म बीस तीस डी आई, लाइट वगैरह लगी हुई।
इंडो फार्म है ये।
भाई साहब हम देख लें पहले इसकी हुलिया, और बम्पर इसमें लगा हुआ है, टायर भी ठीक ठाक कंडीशन के हैं, पिछले टायर ज़रूर इसके दस पाँच पैसे ही बचे हैं क्यों, और छतरी है नहीं, सीट लगी हुई है और हत्ते वगैरह ये सब फिट है, और रिम वगैरह भी ठीक ठाक कंडीशन के हैं, और मीटर वगैरह भी ठीक है, गियर इंजन पूरा साफ़ सुथरा है जी। जी अरुण भाई, ये जो है कौन सा मॉडल है, कहाँ का नंबर है, थोड़ा सा बताइए।
ये इंडो फार्म बीस तीस डी आई है और 2012 मॉडल है ये।
जी। 2012 का मॉडल है जी।
जी। सैमसंग वाला इंजन है इस पर।
अच्छा,
मैसी, हाँ मैसी वाला, मैसी दस पैंतीस में जो इंजन आया।
मैसी दस पैंतीस वाला इंजन है जी।
हाँ हाँ सैमसंग का।
हम्म, हम्म।
पिछला हिस्सा ये सोनालिका की कंपनी ने दिया है। इंडो फार्म बीस तीस।
अच्छा अच्छा
इंजन गियर का ट्रैक्टर अच्छा है, पूरा ट्रैक्टर अभी ये ओरिजिनल है, कहीं से कोई टचिंग का हमने काम नहीं किया हुआ है इसमें।
अच्छा अच्छा।
नीचे से ऊपर तक पूरा ट्रैक्टर ओरिजिनल।
मॉडल कौन सा है भाई साहब ये?
2012 मॉडल है।
बारह मॉडल, नंबर कहाँ का माने इसको?
नंबर भी इसका बाहर का है, ऑनलाइन ट्रैक्टर है, नेट पे पा रहे हैं, पेपर अच्छे कागज़ हैं और सेलेटर वगैरह सारी चीज़ है।
अच्छा अच्छा।
और इसका जो हम रेट रखे हैं इसका मात्र एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये का 2012 मॉडल ट्रैक्टर हम आपको
मात्र दोस्तों एक हज़ार एक लाख पैंतीस हज़ार का है, एक लाख पैंतीस हज़ार का दो हज़ार बारह का मॉडल इंडो फार्म है ये।
पैंतीस हज़ार रुपये का। और जैसे गन्ने का इस टाइम सीज़न चल रहा है, गन्ने के सीज़न के लिए बड़ा अच्छा मुफीद है किसान।
ये कितने एचपी में भाई साहब ये?
ये पैंतीस एच पी के बने हैं।
पैंतीस एचपी में, सिलेंडर तीन है ना?
हाँ जी, सिलेंडर तीन है, छोटा ट्रैक्टर है, छोटे किसान के लिए, गन्ने के किसान के लिए, किसी को गन्ने के लिए ट्रैक्टर चाहिए हो तो बढ़िया ट्रैक्टर है।
जी जी, बढ़िया ट्रैक्टर है गन्ने के लिए,
एक रुपया लगाने की ज़रूरत नहीं, सर्विस करा देना सिर्फ बस बस बस, और कोई ज़रूरत नहीं है इसमें।
सर्विस करानी पड़ेगी बस इसमें। और ये महिंद्रा दो सौ पचहत्तर डी आई देख रहे हैं भाई साहब आपका।
जी जी।
और कंडीशन देखें दोस्तों, पहले तो आप इसकी तीन सिलेंडर का ये है ट्रैक्टर और हत्ते लगे हुए हैं, सीट भी है, छतरी है नहीं, बाकी टायर पिछला घिस गया है बस।
और अगला टायर भी एकदम गंजा है, एक तरफ का, दूसरी तरफ का टायर को दस पाँच पैसे बचा है। टायर तो आप चेंज भी करा सकते हैं रबड़ के, लेकिन इंजन गियर लिफ्ट वगैरह ट्रैक्टर का सही होना चाहिए। इंजन एकदम सूखा दिख रहा है भाई साहब ये। और
इंजन गियर बिल्कुल सूखा है, पूरा ट्रैक्टर ओरिजिनल है अभी।
जी भाई जी,
इस पर टचिंग का कोई काम नहीं है, ना कोई पेंट है, ऊपर से लेकर नीचे तक पूरा ट्रैक्टर ओरिजिनल है। अब मैं टायरों की एक बात और कहूँगा अपने किसान भाइयों से इस वीडियो में माध्यम से कि जैसे टायर थोड़े से हल्के हैं तो अगर मेरे किसान भाई चाहेंगे जी हमें टायर थोड़ा डलवाने हैं तो तेरह के टायर में बारह हज़ार रुपये में कर पलटी हो जाते हैं मेरे यहाँ, और बारह का टायर उनको नया पलटी कराना तो दस हज़ार रुपये में बारह का रबड़ प्लाई का नया टायर।
जी भाई जी। अच्छा, रबड़ प्लाई के नए टायर आप जो है पलटी भी करा देते हैं।
हाँ करा देते हैं, यानी बारह का तो दस हज़ार में करा देंगे और तेरह का उसको हम बारह हज़ार में।
अच्छा अच्छा
अगर अगले टायर लेने चाहें, अगर ऐसे हल्के हैं तो दो हज़ार रुपये में अगले टायर हम पलटी करा देते हैं।
अच्छा, पलटी करा देंगे दो हज़ार रुपये में।
जी जी, दो हज़ार रुपये।
अच्छा ये बताइए अरुण भाई, तो ये मॉडल कौन सा रहा, कहाँ का नंबर है? और
ये दो हज़ार दस मॉडल है।
जी भाई जी,
इंजन गियर के अच्छा है, बैटरी से सेल्फ स्टार्ट मिलेगा, वायरिंग सारिंग सारी चीज़ कंप्लीट होकर मिलेगी। सर्विस इसमें भी है, सर्विस करानी, हाँ सर्विस करानी पड़ेगी।
सर्विस करानी पड़ेगी। कीमत बताइए साहब, कम से कम कीमत।
इसकी कीमत है कम से कम मात्र एक लाख चालीस हज़ार रुपये का हम किसान भाई को दे देंगे।
एक लाख।
दो हज़ार दस मॉडल, पूरा ट्रैक्टर ओरिजिनल है, नाम को कोई आवाज़ नहीं है, चल फिरने का बहुत अच्छा है।
अच्छा अच्छा।
अब
और ये अगला ट्रैक्टर हम आपका देख रहे हैं भाई साहब, महिंद्रा दो सौ पचहत्तर,
ये महिंद्रा दो सौ पिछहत्तर है, दो हज़ार आठ मॉडल।
आठ मॉडल है।
हाँ हाँ, पिछले
टायर इसके ठीक ठाक कंडीशन के दिख रहे हैं और लाइट वगैरह इसमें लगी हुई है। इंजन एकदम साफ सुथरा सूखा है, तीन सिलेंडर का है ये ट्रैक्टर भी। पिछले टायर इसके घिस गए हैं, गंजे हैं जी। टायर तो आप पलटी में भी चेंज करा सकते हैं।
वो करा देंगे हम अगर किसान भाई चाहें तो।
हम्म, आप चाहें तो पलटी में करा सकते हैं। और हत्ते लगे हुए हैं, सीट ठीक ठाक है और ट्रैक्टर की कंडीशन आप देखें, एकदम सेल्फ स्टार्ट मिलेगा जी ट्रैक्टर।
हाँ हाँ, बैटरी से सेल्फ स्टार्ट में कागज़ वागज़ सब ऑनलाइन है, लिफ्ट विफ्ट सब अच्छी है ट्रैक्टर की, ओरिजिनल ट्रैक्टर है पूरा।
कागज़ गियर लिफ्ट वगैरह सब कंप्लीट मिलेगी। कौन सा मॉडल है भाई साहब ये?
ये 2008 का मॉडल है और इसका जो रेट है एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये का हम अपने किसान भाई को दे देंगे।
अच्छा हारून भाई, नंबर कहाँ का रहेगा, थोड़ा सा बता दीजिए नंबर।
इसका भी बाहर का भी नंबर है, इसका है ऑनलाइन ही, नेट पर आ रहे हैं असल में ये रेटों में। अब एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये का हम चीज़ दे रहे हैं किसान भाई को, तो कागज़ों की हमारी पूरी जिम्मेदारी रहेगी।
दोस्तों कागज़ कहीं के भी हों, कागज़ों की जिम्मेदारी इनकी रहेगी और कागज़ नेट पर मिलेंगे।
हाँ पूरी रहेगी, ट्रैक पर मिलेंगे, सेलेटर वगैरह सारी चीज़ कंप्लीट मिलेगी, समझे।
तो अगला ट्रैक्टर हम आपका एक और देख रहे हैं भाई साहब, ये स्टैंडर्ड 335 DI bumper लगा हुआ है और ये हत्ते सीट इसमें लगी हुई हैं और टायर 10 बीस तीस पैसे से अधिक हैं। इंजन एकदम सूखा है और मीटर वगैरह सब चालू मिलेंगे जी।
हम्म हम्म, वायरिंग वगैरह सारी चीज़ कंप्लीट होकर।
वायरिंग वायरिंग सब कंप्लीट मिलेगी। सेल्फ स्टार्ट ट्रैक्टर मिलेगा। अगले टायर आप देख लें इसके, लाइट लगी हुई है, साइलेंसर बाकी सब कुछ ठीक ठाक दिख रहा है जी। कौन सा मॉडल है जी, कहाँ का नंबर रहेगा?
हारून भाई
इसका मॉडल है 2011।
2011 का मॉडल है जी।
इंजन गियर का अच्छा है, आगे से पीछे तक, इंजन से गियर से लिफ्ट से एकदम बढ़िया, सो कंडीशन और आग नीचे से बिल्कुल ट्रैक्टर अभी ओरिजिनल ही है, ठीक है। कोई हल्की फुल्की ऊपर का टचिंग का काम है सिर्फ हल्का सा।
ये भी पैंतीस एचपी में है, तीन सिलेंडर।
हाँ जी, हम्म। बैटरी से सेल्फ स्टार्ट मिलेगा, लाइट वगैरह, वायरिंग सारिंग सारी चीज़ कंप्लीट मिलेगी। सर्विस इसमें भी है, सर्विस करानी पड़ेगी।
सर्विस करानी पड़ेगी।
जो भी मेरे यहाँ से ट्रैक्टर लेगा मैं उसको राय ये देता हूँ कि सर्विस करा लें, मेरे यहाँ करा लें, अपने यहाँ करा लें। मेरे यहाँ दो हज़ार रुपये में का सर्विस अच्छी हो जाती है, अपने यहाँ कराना चाहे तो अपने यहाँ भी करा सकते
तो दोस्तों सर्विस ज़रूर कराएँ ट्रैक्टर की, यहाँ भी हो जाती है दो हज़ार रुपये में, और और कहीं कराना चाहते तो वहाँ भी करा सकते हैं आप। और ये क्या कीमत रहेगी जी इसकी कम से कम?
हैं। इसकी एक लाख पैंतालीस हज़ार रुपये दे देंगे, ग्यारह मॉडल है, एक लाख पैंतालीस हज़ार रुपये का।
ग्यारह मॉडल है, एक लाख पैंतालीस हज़ार का। अच्छा अच्छा कागज़ वगैरह सब कंप्लीट मिलेंगे।
सब ऑनलाइन है, कागज़ कंप्लीट।
और ये न्यू हॉलैंड है चालीस दस, बम्पर लगा हुआ है इसमें, और ये टायर भी ठीक ठाक कंडीशन के हैं इसके, और ये पिछले टायर भी ठीक ठाक हैं, हत्ते सीट वगैरह सब कंप्लीट मिलेंगी आपको। तो ये कौन सा मॉडल है भाई साहब, कहाँ का नंबर रहेगा अरुण भाई?
ये 2011 मॉडल है इसका भी।
2011 मॉडल है।
हाँ, पूरा ट्रैक्टर अभी ओरिजिनल है, नीचे से सारे साइलेंसर लगेगा अभी।
साल साइलेंसर अभी इसमें जो साइलेंसर लगा लगा हुआ मिलेगा दोस्तों, तीन सिलेंडर का है ये ट्रैक्टर, बढ़िया।
हाँ साल, हाँ हाँ, बस सर्विस का काम छोड़ेंगे इसमें हम आपको, सारी चीज़ से कंप्लीट मिलेगा।
अच्छा अच्छा, पिछले टायर भी ठीक ठाक कंडीशन के हैं।
हाँ हाँ, पिछले टायर अभी ठीक है, अगले भी टायर ठीक है।
और ये कौन सा मॉडल है भाई साहब?
ये 2000 का 11 मॉडल है, 2011। बैट हाँ, बैटरी से सेल्फ स्टार्ट मिलेगा, सर्विस इसमें भी करानी पड़ेगी।
2011 मॉडल है। हम्म तो ये नंबर कहाँ का माने इसको अरुण भाई?
इंजन नंबर इसका भी वहीं के बाहर का ही जो है पता।
बाहर का ही नंबर है, पर कीमत बताइए क्या रहेगी इसकी?
हाँ, कीमत है मात्र इसकी एक लाख पैंतालीस हज़ार के दे देंगे इसको भी, एक पैंतालीस,
एक लाख पैंतालीस हज़ार का दोस्तों आपको उपलब्ध हो सकता है।
एक पैंतालीस का।
कुछ और ट्रैक्टर भी इनके गोदाम में, उन्हें भी आइसर ट्रैक्टर हम आपको दिखा रहे हैं। अगला बढ़िया बम्पर लगा हुआ है और साफ़ सुथरा है, और ये आइसर है आपका 380। अगले टायर ज़रूर इसके घिस गए हैं, एक टायर ठीक कंडीशन में है और दूसरा टायर भी ठीक कंडीशन में है। हत्ते सीट वगैरह सब कंप्लीट मिलेगी आपको। ट्रैक्टर सेल्फ स्टार्ट मिलेगा जी हारून भाई।
जी जी, सेल्फ स्टार्ट देंगे।
अच्छा, और इंजन आप देखें सूखा है इसका। कौन सा मॉडल है जी, क्या कहाँ का नंबर है भाई साहब ये?
ये 2008 मॉडल है
ये क्या, अच्छा
और इंजन गियर का बड़ा अच्छा है, चल भी अच्छा रहा है ये।
जी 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 जी
सेल्फ स्टार्ट ही मिलेगा, बैटरी से सेल्फ स्टार्ट है।
अच्छा अच्छा,
हाँ, हल्की सी ऊपर से काम टिचिंग का किया हुआ है। पिछले टायर भी इसके, हाँ पिछले टायर भी अभी इसके अच्छे हैं काफ़ी, करीब सत्तर से अस्सी पैसे, अगले अच्छे भी हैं, नए डलवाए थे मैंने रबड़ के लगे।
हाँ टचिंग है थोड़ी बहुत इसमें। हम्म कौन सा मॉडल बता रहे थे भाई साहब ये?
ये 2008 का मॉडल है और बैट इसकी जो कीमत है मात्र एक लाख साठ हज़ार रुपये का हम किसान भाई को देते हैं।
और क्या कीमत रहेगी भाई साहब इसकी? दोस्तों एक लाख साठ हज़ार में ट्रैक्टर आइसर उपलब्ध हो सकता है। ये jahangirabadtractorbajar की पार्ट वन वीडियो थी।
आइसर तीन अस्सी।
अगली वीडियो हम आपको दिखा रहे हैं, अब आगे देखेंगे पार्ट टू वीडियो। देखना ना भूलें, वीडियो का लिंक भी साथियों में ज़रूर शेयर करें।